आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी मटर मलाई की रेसिपी, वो भी सिंपल सामग्री से और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, यकीन मानिएगा आपको बहुत पसंद आने वाली है। Hello everyone, welcome back to my channel. तो आइए बनाते हैं मेथी मटर मलाई। बनाने के लिए सबसे पहले हम Methi ले लेंगे। तो Methi के पत्ते लिए मैंने, इनको मैंने अच्छे से धो करके सुखा लिया है। अब हम इस Methi को कट कर लेंगे। तो हमें इसको बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है, रफली चॉप कर लेना है। तो देखिए ये मैंने कट कर लिया है, पर सुखा कर ही कट करना है, ये खास ध्यान रखना है। फिर हम लेंगे चार बड़ी साइज के टमाटर रफली कट किए हुए, दो प्याज, इनको भी मैंने कट कर लिया है। फिर हम लेंगे मटर, ये मैंने एक कटोरी मटर लिए, लगभग डेढ़ कप। ये फ्रेश मटर हैं और मीठे मटर हैं। तीन हरी मिर्ची, दस से पंद्रह लहसुन की कलियां और आधा कटोरी टुकड़ा काजू। फिर हम लेंगे स्पेशल इंग्रेडिएंट जिसके बिना ये रेसिपी अधूरी है। तो हम ले रहे हैं मलाई, तो ये मैंने फ्रेश मलाई ली है। अब हम एक चम्मच घी डालेंगे कढ़ाई में और घी को हम गरम कर लेंगे। घी गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे मटर और मटरों को हम भूनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखते हुए। और यदि आपके पास मीठे मटर हैं तो आपकी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो मैंने एकदम कच्चे और मीठे मटर लिए हैं। तो इनको हमें लगातार चलाते हुए भून लेना है। लगभग दो से तीन मिनट के लिए हमें इनको भूनना है, फिफ्टी परसेंट पकाना है इनको। तो इस तरीके से हम पका लेंगे, थोड़ी देर के लिए ढक देंगे इनको और उसके बाद चेक कर लेंगे। तो ज़्यादा देर हमें ढकना नहीं है, लगभग एक से डेढ़ मिनट इनको ढकना है, एक से डेढ़ मिनट इनको लगातार चलाते हुए पका लेना है। अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए इसी तरीके से हमें मटरों को पकाना है, एकदम मैसी नहीं करना है, ये ध्यान रखना है। इनको निकाल लेंगे बाहर। तो ये मैंने निकाल लिए। अब हम डालेंगे इसमें Methi. तो Methi को भी हमें भूनना है जिससे इसमें जो कड़वाहट होती है वो निकल जाए। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखेंगे और थोड़ी देर के लिए एक से डेढ़ मिनट के लिए Methi को हम भून लेंगे। तो फ्रेंड्स यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो देखिए जैसे जैसे भुनती जाएगी Methi एकदम कम लगने लगेगी। तो देखिए Methi भुन चुकी है, इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। तो ये मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला, तेल को हम गरम कर लेंगे। फिर हम डालेंगे इसमें जीरा आधा चम्मच।
ये अदरक के टुकड़े, दो इंच अदरक का टुकड़े लिए और ये तीन हरी मिर्ची रफली चॉप की हुई और ये दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ, इन सभी को हम भून लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम रखेंगे कम, क्योंकि हमें इनको जलाना नहीं है, सिर्फ हल्का सा भूनना है। तो कुछ सेकंड के लिए हम इनको भूनेंगे क्योंकि तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। फिर हम डालेंगे इसमें प्याज। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज रफली कट किए हुए, चॉप किए हुए, तो इनको भी हम इसी तरीके से भून लेंगे और इसमें काजू भी डाल देंगे। आप कोई से भी काजू डाल सकते हो और बिना काजू के भी ये सब्जी बहुत टेस्टी लगने वाली है, बनने वाली है। तो इनको हम एक साथ लगातार चलाते हुए और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखते हुए भूनेंगे, पकाएंगे। तो हमें इस तरीके से प्याज़ों को भून लेना है। मैंने भून लिए हैं, इसकी कलियां अलग हो गई हैं। अब हम टमाटरों को भी इसमें डाल देंगे और साथ में डाल देंगे नमक एक छोटा चम्मच या टेस्ट के अनुसार। अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटरों को भी सेम तरीके से हम मिक्स करते हुए कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे, उसके बाद ढक करके पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप मेरे सभी वीडियोज़ को सबसे पहले देख सको। तो देखिए टमाटर अच्छे से गल चुके हैं, बीच में एक दो बार मैंने चेक कर लिया था। अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इनको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। उसके बाद इनसे प्यूरी बनाएंगे, पेस्ट बनाएंगे एकदम स्मूथ। तो इनको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए और उसके बाद पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। अब हम फिर से कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच घी और थोड़ा सा तेल। तेल हमें बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, लगभग दो टेबल स्पून। गरम कर लेंगे इन दोनों चीज़ों को। फिर हम डालेंगे इसमें खड़े मसाले, तेज़पत्ता, जीरा, दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और हींग। और एक चम्मच जीरा लिया है मैंने, चुटकी भर हींग लिए। तो इन सभी को भी हम इस तरीके से भून लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम कम रखेंगे हम, बिल्कुल कम। फिर हम डालेंगे जो पेस्ट बनाकर तैयार किया है हमने, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इस तरीके से हमें ठंडा करके पेस्ट बना लेना है, प्यूरी बना लेनी है। तो देखिए एकदम स्मूथ प्यूरी बनकर तैयार होगी। पानी हमें डालना नहीं है, प्यूरी को बनाते वक्त ये खास ध्यान रखना है। तो ये मैंने डाल दिया, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम पकाएंगे। इसमें मसाले भी ऐड करने वाले हैं। तो देखिए पहले हमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है।
तो मैंने बिल्कुल अच्छे से इनको मिक्स कर दिया है। मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले लेंगे हम लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, फिर डालेंगे हम इसमें धनिया पाउडर एक चम्मच और हल्दी पाउडर आधा चम्मच। तो ये छोटी चम्मच मैंने मसाले डाले, ये ध्यान रखना है हमें। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे भुनी हुई Methi और भुने हुए मटर और उसके बाद इनको अच्छे से मिक्स करेंगे ग्रेवी में, अच्छे से कोट करेंगे। तो मिक्स कर दिए मैंने। फिर हम इस ग्रेवी को और मटर और Methi को अच्छे से पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए, जब तक कि ये कढ़ाई ना छोड़ने लगे तब तक हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। तो देखिए कढ़ाई छोड़ने लगा है, अब चिपक नहीं रही है ग्रेवी कढ़ाई के। तो अब हम डालेंगे इसमें मलाई। तो ये दूध की मलाई है फ्रेश, तो इसको हम डाल देंगे। मैंने इसमें आधा कप मलाई डाली है। अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। फिर इसको भी हमें इसी तरीके से पकाना है। ये भी कढ़ाई छोड़ने लगेगी जैसे जैसे ये पकती जाएगी मलाई। तो हमें बिल्कुल अच्छे से इसमें पकाना है डेढ़ से दो मिनट के लिए। मलाई को भी लगातार चलाते हुए, अभी हमें इसे ढकना नहीं है, ना ही इसमें पानी डालना है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो देखिए ये भी कढ़ाई छोड़ने लगी है, मलाई भी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो ये मैंने आधा कप इसमें पानी डाला है। अच्छे से मिक्स करेंगे और गर्म पानी डाला है मैंने इसमें, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसको ढक करके पकाएंगे। तो देखिए इस तरीके से ढक करके पकाएंगे, एक दो बार बीच में चेक कर लेंगे। तो मैंने चेक कर लिया था, अब हम इसको देख लेते हैं। तो देखिए ये हमारी मेथी मटर मलाई की सब्जी बनकर तैयार है, बेहद ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतनी स्वादिष्ट बनी है, रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा सेम रेसिपी से। जब भी आपके घर में कोई मेहमान आए तो ये सब्जी बनाकर खिला सकते हो। और इस सब्जी को आप चपाती, पराठे, नान, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए, ये खास ध्यान रखना है। इसकी ग्रेवी पतली नहीं होती है, गाढ़ी ही होती है। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया पत्ती, उसके बाद मिक्स करेंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।